हेलो दोस्तों, वेलकम टू एडुकेशनल भाईया और यार तुम सब लोग कैसे हो, मुझे कमेंट करके बताना तो में इन मुद्दे पे आते हैं हमारे जो चाप्टर है, The Portrait of a Lady हमारे हॉन्बिल बुक का जो आपके क्लास 11 में यूज और अगा, of course का मतलब होता है, फ्रेम, फोटो फ्रेम, या फिर एक पिच्चर समझ रो तो यहां पर बेसिकली, खुस्वन सिंग अपने दादी के बार में बताएंगे और उनका डिस्क्रिप्शन देंगे, तो चली, एक्स्प्रेंशन सुरू करते हैं जो लोग नए हो यार सब्सक्राइब कर लेना, लाइक तो करीजेना, और अपने दूस्तों के साथ प्लीज इस वीडियो को सेयर कर देना, सेयर का अप्सन नीचे मिल जाएगा तो स्टोरी सुरू करते हैं, यहाँ पे खुस्वन सिंग बता रहे हैं कि उनकी जो ग्रैंड मदर थी, वो दूसरों की ग्रैंड मदर की तरह ही एक ओल लेडी थी और वो अपने ग्रैंड मदर को पिछले 20 साल से जानते हैं, और वो यह भी कह रहे हैं कि लोग उनकी ग्रैंड मदर के बारे में बाते करते थे, कि वो एक समय में बहुती यंग और प्रिटी दिखा करती थी और वो यह भी कहते थे, कि उनका एक हस्बेंड भी था, पर यह सब बात उनके लिए hard to believe था, मतलब वो इस सब बातों पर believe नहीं कर सकते थे, यकिन नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनकी ग्रैंड मदर थी, वो काफी अगली दिखती थी, क्योंकि वो of course agent हो गई थी, और उनके ज बता रहे हैं, कि उनके जो grandfather का portrait, यानि की तस्वीर, उनके drawing room में लगा हुआ था, उस तस्वीर में वो बड़े से turban पहने वे थे, और loose fitting clothes पहने वे थे, और उनकी लंबी लंबी white दाडिया भी थी, जो उनके chest के कुछ पार्ट को cover करता था, और वो कम से कम 100 साल के तो लगत तही थे, अब खुस्वन सिंग बता रहे हैं, कि उनके grandfather को देख कि ये बिलकुल भी नहीं लगता था, कि उनके बीबी बच्चे होंगे, बलकि ये लगता था, कि उनके बहुत सारी grandchildren होंगे, यानि कि वो काफी agent दिखते थे, इसलिए वो ये भी कह रहे हैं, कि मेरी मेरी जो और उन्हें बताती थी, कि वो जब छोटी थी बच्पन में, वो कैसे खिला करती थी, फिर वो बता रहे हैं, ये सब सुनके उन्हें ऐसा लगता था, यानि कि ये सब सुनके उन्हें बहुत ही illogical और disrespectful वाली feeling आती थी, और ऐसा लगता था, कि कोई saint यानि कि कोई पुजारी आके हमें moral stories पढ़ा रहा है, फिर author कह रहे हैं, कि वो अपनी दादी को 20 साल से जानते हैं, और वो 20 साल से काफी छोटी, मोटी और थोडी bent है, यार बुड़े लोग हलके bent होते हैं, आप लोग पता ही होगा, मतलब एकदम सीधे नहीं होते हैं, एज के अनुसार ऐसा हो जात हैं, फिर वो बता रहे हैं, कि वो इतनी old थी, यानि कि उनकी दादी इतनी old थी, कि उससे जाता old वो किसी को देखे ही ना हो, और वो कह रहे हैं, कि पिछले 20 साल से उनमें कोई changes नहीं आये थे, फिर author बता रहे हैं, कि उनकी दादी white color का dress पहन कर, घर में इधर उधर बहुत दे सके, वो ये भी कह रहे हैं, कि उनकी दादी का silver locks, यानि कि hair, उनकी दादी का जो hair था, वो काफी untidy था, और वो हर समय गाना गाते रहती थी, यानि कि prayer गाते रहती थी, और बहुत ही inaudible voice में, यानि कि उससे कोई सुन नहीं सकता था, फिर author कह रहे हैं, कि ऐसा बिलकुल भी नहीं है, कि मेरी दादी सुन्दर नहीं थी, हाँ वो सुन्दर थी, कैसे सुन्दर थी, like a winter landscape in the mountain, क्योंकि वो बहुत ही peaceful और calm थी, फिर author बता रहे हैं, कि वो और उनकी grandmother बहुत ही अच्छे दोस्त थे, जब से author के parents city में रहने चले गयते, तब से वो अपनी grandmother के साथ रह मतलब गाते रहती थी, और कौन सा गाती थी, मतलब क्या गाती थी, प्रेयर गाती थी बगवान के लिए, और वो बहुत ही अच्छे आवाज में गाती थी, वो author कह रहे हैं, कि उनका आवाज बहुत ही पसंद था, पर उन्होंने कभी भी उस प्रेयर को सीखना नहीं चाहा, और उनकी दादी ये सोचती थी, कि सायद ये मेरी गाना सुन सुन के ये प्रेयर को सीख ले, पर उन्होंने ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं समझा, फिर author बता रहे हैं, कि जब वो तयार हो जाते थे स्कूल जाने के लिए, तब उनकी दादी उन्हें wooden slate देती थी, जो कि पहले से धोके रग देती थी, तो आप लोगों को पता ही होगा कि अभी जैसे हम लोग कॉपी यूज करते हैं, उस समय कॉपी यूज नहीं होता था, उस समय बच्चे वोडेन स्लेट में लिखा करते थे, तो वही author भी बता रहे हैं, फिर वो कह रहे है कि उनकी दादी उन् में एक चपाती होता था, जिसे बटर लगा हुआ रहता था और सुगर, बटर और सुगर लगा रहता था, उन्हें वो दे दे थी थी स्कूल ले जाने के लिए, फिर वो कह रहे है कि कुछ खराब चपाती जो पिछले रात के होती थी, उनकी दादी उसे रख लेती थी ताक वही नहीं, उनके साथ-साथ जो भी बच्चे आया करते थे वहाँ पे, वो सभी मिलकर एक जगह पे बैट कर वरांडा के बगल में, सभी मिलकर गाया करते थे, और तब तक मेरी जो ग्रैंड मदर थी, वो बगल वाली टेंपल में बैट कर स्कृप्चर पढ़ा करती थी, औ जब उनके पास जो सुखी रोटी रदी थी, कल रात की, पिछले रात की, वो लोग दोनों लड़ते थे कि कौन पहले उस डॉक को देगा, फिर ऐसी वो लड़ते लड़ते घर को पहुंचते थे, अब ऑथर बता रहे कि जब उनके पैरेंट्स कम्प्लीटली सिटी में सेट पर अब वो लोग दोनों साथ में स्कूल नहीं जा सकते थे, क्योंकि ऑथर को लेने मोटर बस आता था, जिसमें ऑथर जो थे वो बैठ के जाया करते थे, अब स्ट्रीट में कोई कुटे तो थे नहीं, जिन्हें वो चपाती खिला सकते थे, अब उनकी दादी मा कर जो कुछ नहीं पढ़ाया जाता, तो वो और भी उदास हो गई, फिर एक दिन जब ऑथर ने आके उनकी दादी को बताया कि उनके स्कूल में म्यूजिक सिखाया जा रहा है, तो वो बहुत ही गुसा और अंदर से उदास भी हो गई, क्योंकि उन्हें लगता था, कि म्यूजिक बहुत ही खराब चीज है, और इसे पस पुरे लोग, भीखारिया, भीखारी लोग, और यही सब ऐसे ही लोग बस इसे मतलब गाया करते हैं, और यह कोई जिंटल मैन, जो है, म्यूजिक नहीं सिखा करता, उस समय लोग ऐसा मानते थे, पर अभी ऐसा मानना बिलकुल भी सही नहीं होगा, क्योंकि अभी काफी सारे लोग, म्यूजिक के बल पर ही कहा से कहा पहुँच चुके हैं, तो आज के जबाने में यह सब हो सकता, आप लोग रिलेट नहीं कर पाओ, तो आगे बढ़ते हैं, फिर वो बता रही कि धीरे-धीरे साल पर साल बीचते गए, और तब उनकी दादी ही उनने तयार किया करती थी और श्कुल भेजा करती थी, वो ये भी बता रहेएब थे हमेसा पूछा करती थी, जब वो श्कूल से वापस आते थे, उन्होंने क्या-क्या पढ़ा before वो बताते थे अपने English words में कि उन्होंने science and learnings के बारे में पढ़ा about law of gravity, Archimedes principle और बहुत कुछ पढ़ा तो ये सब सुनके उनकी जो दादी थी वो काफी upset हो जाती थी, unhappy हो जाती थी क्योंकि उन्हें इन सब lessons के बारे में कुछ नहीं पाता था और वो इन सब चीजों को author को सम उन्हें separate room दे दिया गया इससे क्या हुआ उनके और उनकी grandmother के बीच में जो friendship का common link था अब वो भी खतम हो गया ये सब के बाद grandmother उनकी जो grandmother थी उन्होंने present situation को समझा उन्होंने जाना कि अब उन्हें private रहना पड़ेगा दूसरों लोगों से दूर रहना पड़ेगा इसलिए उनकी जो grandmother थी अब हमें से spinning wheel के पास बैठे रहती थी कुछ कुछ बूनते रहती थी यानि कि spin करते रहती थी बस वो एक ही time break लेती थी वो था दोपहर के समय जब वो sparrows को छोटे-छोटे bread के टुकरे दिया करती थी और वहां पे hundreds of sparrow है वहां पे आके बैठा करते थे और चोटे-छोटे bread के pieces को लिया करते थे और खाया करते थे फिर author बता रहें कि कुछ sparrows आते थे और उनकी grandma के सिर पर कुछ उनके पैर पर कुछ उनके solder पाके बैठ जाते थे यह सब देखके उनकी grandma काफी खुस होती थी और उन्हें कभी भागाती नहीं थी मतलब वो जब sparrows फिर वो बता रहें कि उन्हें further studies के लिए यानि कि author जो है उन्हें further studies के लिए abroad यानि कि दूसरे country जाना था और यह सब वो जानते थे कि यह बात जब मेरी grandma सुनेगी तो उन्हें काफी दुखी मतलब दुख होगी दुखी होगा दुखी होगी क्योंकि यह बिलकुल मतलब उ काफी समय के लिए और वो बता रहें कि उन्हें पांत साल के लिए मतलब फॉरेंच जाना था यहां पर author को डर भी लग रहा था कि जब वो पांत साल बाद वापस अपने घर लोटेंगे तो हो सकता है उनकी grandma जिंदा ना बचे क्योंकि वो काफी old हो गई थी फिर वो बता र राक्त का जो माला होता है उसे गिन रही थी और उनके साथ आये जा रही थी at the last moment वो बस उनके सिर पे किस करती है और train वहां से चला जाता है यानि कि यह जो उन्होंने किस क्या grandma ने उनके forehead पे author की forehead पे यह last sign था physical contact का ऐसे author को लग रहा था author को लग रहा था कि हो सकता है मैं वापस grandma से नहीं मिलता हूं कभी तो हो सकता है यह मेरे और grandma के बीच में तो physical contact है यह last है पर ऐसा नहीं होता है author कुछ समय बाद यानि कि 5 साल बाद वापस अपने घर लोटते है author अपनी grandma को उसी station पे मिलते हैं फिर वो जब उन्हें देखते हैं तो उन्हें देखके ऐसा लग रहा था मानों इन 5 साल में कुछ change हुआ ही नहीं हो वो अभी भी वही मंतर बरबडा रही थी हाथ में रुद्राक्च का माला लेके उसे गिन रही थी और मतलब सब कुछ सेम कुछ भी अंतर नहीं आया था और इस जब वो ऑथर जो है उनके अपने घर जाते हैं तब वो देखते हैं कि इस बार भी उनका जो happiest हाफनार है वो वही है स्पैरोस को खाना देना और जब स्पैरोस आके उनके बैठते हैं बस इस बार उन्होंने बस एक ही चेंज नोटिस क किया जब ग्रैंडमा ने आसपास की वोमेन को एकटा किया और वो सब मिलके ड्रम बजाने लगे गाना गाने लगे तो यह सब देखके ऑथर को थोड़ा सा लग लगा बाकी सब कुछ सेम था उनका रूम भी एकदम सेम था जैसा वो छोड़ के गहते हैं अब कुछ लोग प बजा रही थी और बजाते जा रही थी बहुत देर तक और वो गाना भी गारी थी वो क्या गारी थी होम कमिंग ओफ वारियर्स यानि कि जो ब्रेव लोग जो वारियर्स है उनके उनके ब्रेवरी के बारे में यह सब वो गाना गा रही थी यह सब देखने के बाद ऑथर है और उनकी जो मदर है वो सब आके उनकी ग्रैंडमा को परस्यूड करती है यानि कि रिक्वेस्ट करती है कि आप ये सब करना बंद करो कोई भी काम को लगतार मत करो यानि कि ओवर स्ट्रेइनिंग मत करो पर ये सब सुनने के बाद वो उनके ग्रैंडमा नहीं रुखती है और आथर बता रहे हैं कि उन्होंने पहली बार ग्रैनमा को इस रूप में देखा था जब वो प्रे नहीं कर रही थी वरना पहले वो जब भी ग्रैनमा को देखते थे तो वो हमेसा प्रे करते रहती थी और पहली बार उन्होंने देखा कि उनकी ग्रैनमा जो है वो गा रही है और ड्रम बजा रही है फिर उन्हें ये भी बात आफ़ोर्स आप लोगों को याद होगा कि मैंने कुछ समय पहले बताया था कि उनकी ग्रैंडमा बोलती है कि ये गाना गाना और ये सब अच्छा काम नहीं है मैंने बताया था आपको तो ऐसा ओथर ने देखा कि उनकी ग्रैंडम बिमार पर जाती है ये सब देखने के बाद डॉक्टर को बुलाया जाता है डॉक्टर आते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी ग्रैंडमा को मिल्ड फीवर यानि कि हलका बुखार है जो कि जल्दी ठीक हो जाएगा और उनकी ग्रैंडमदर जो थी वो अलग धंग से सोचती है और कहती है कि मेरा इंड अब नियर है यानि कि मेरा डेथ होने वाला है इसलिए वो अप्रे नहीं करना चाहती नहीं तुम लोगों से यानि कि ऑथर से और उनकी ममी से बात करकर टाइम वेस्ट करना चाहती है वो बस सोए रहना चाहती है अपने बेड में और जाप करना चा वो किसी का भी प्रोटेस्ट को इग्नोर कर देती है और वो अपने में व्यस्त रहती है वो माला का जाप करने लगती है फिर कुछ देर बाद हमें पता चलता है कि वो साइलेंट हो गई है यानि कि वो अब माला का जाप नहीं कर रही है उनका lips silent हो गया है और उनके हाथ में जो माला था हो सकता है रुदराक्ष वो जो था वो गिर जाता है तो ये सब देख के हम जान जाते हैं कि अब उनका death हो चुका है फिर author की grandma को रिती रिवाज के अनुसार बेड से उतारा गया जमीन पे रखा गया उन्हें red shroud यानि कि लाल कलर के कपड़े से cover किया गया और हम सभी यानि कि author, author की mommy और family में जो भी लोग थे सभी चले गए उनकी funeral की arrangement के लिए यानि कि जो जलाया जाता है मुर्दो को आपको पता ही होगा जिनका death हो जाता है उन्हें जलाया जाता है Hindu rituals में ऐसा होता है तो उसी के लिए इस arrangement के लिए सभी लोग चले गए कुछ घंटो के लिए और फिर सारे arrangement करके वे आते हैं फिर साम को पूरा परिवार दादी मा के dead body के पास आता है दादी मा के dead body को stretcher पर लेटाते हैं फिर वो एक बात की और जिकर कर रहे हैं कि उस समय जो sun की light थी वो काफी dense थी उस समय sun set कर रहा था और उस समय जो light था वो काफी ज़्यादा glow कर रहा था और उनके dead body के पास पूरा light बिखरा पर आता फिर वो एक और चीज पर गौर करते हैं कि thousands of sparrow's उनकी दादी मा के dead body के आज पास बैठे वे हैं ये सब देख के उन्हें काफी अजीब सा लगता है फिर उनकी जो author की जो mom है वो sparrow's को देखती है और उन्हें अंदर से थोड़ा दयास आता है इसलिए उनकी mom bread के crumbs को लेके आती है और sparrow's के सामने बिखेर देती है पर एक भी sparrow जो था वो bread crumbs की ओर ध्यान नहीं देता है और सभी के सभी sparrow's जो थे वो बिल्कुल सांती से dead body के पास बैठे हुए थे फिर अगला दिन सुभा होता है उनके funeral यानि की दादी मा के जो भी रिती रिवाज उसे पूरा किया जाता है फिर sparrow वहां से जितने भी sparrow's थे वहां से उड़के चले जाते है वहां पर sweeper आता है सारे bread के crumbs को एक जगा कलेक्ट करता है फिर उसे dust bead में डाल देता है और गाइस इस तरह से हमारे स्टोरी खतम होता है खुब सो आपको वीडियो पसंद आए हो वीडियो पसंद आए तो आपको क्या करना आपको पता ही होगा तो गाइस मैं चलता हूँ मिलते है अगले वीडियो में तब तक एंडिंस आपको पता हूँ मिलते है